Hello everyone, welcome to my channel DK technical Gya. तो फाइनली काफ़ी दिनों के बाद पोषण ट्रैकर ऐप में एक नया अपडेट आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे कि ये जो अपडेट है वो आपका 18.5 के रूप में आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा। और इस अपडेट में बेसिकली चार अपडेट आए हैं, लेकिन चारों अपडेट में से आप लोगों के लिए तीन ऐसे जो अपडेट हैं वो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस अपडेट के बाद आप लोगों को poshan tracker ऐप पे काम करना और भी इजी हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं ये जो तीनों अपडेट हैं वो किस प्रकार के अपडेट आए हैं। तो इस अपडेट को देखने के लिए आपको क्या करना है, शुरू से लेके लास्ट तक आपको इस वीडियो को देख लेना है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आ जाना है और प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है पोषण ट्रैकर। जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग अपने poshan tracker ऐप को यहाँ से अपडेट कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट है आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा 24 अप्रैल 2023। और उसके बाद यहाँ पे हम एरो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो जैसे ही आप एरो पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे चार अपडेट देखने को मिलेंगे। जैसे कि चौथा जो अपडेट है वो माइनर बग फिक्सेस है, इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, ये हमेशा अपडेट के साथ आता रहता है। यहाँ पे जो तीन अपडेट हैं वो तीन अपडेट आप लोगों के लिए बहुत ही खास है। तो जैसे कि आप लोगों को इस तीनों अपडेट के बारे में बताने से पहले आप लोगों का एक बड़ा क्वेश्चन क्लियर करता चलूँगा। आप लोगों का हमेशा से क्वेश्चन आता रहा है कि जैसे कि मान लीजिए किसी बच्चे के माता या पिता या गार्जियन के आधार से हम लोग आधार वेरीफाई कर चुके हैं, तो क्या आधार कार्ड बन जाने के बाद हम लोग फिर से उस बच्चे का आधार कार्ड डाल के हम लोग आधार वेरीफाई कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। इसी प्रकार के अपडेट आपको इस अपडेट के साथ भेजे गए हैं कि अब आप लोग आसानी से अगर किसी बच्चे का आधार कार्ड बन जाता है तो उस माता पिता के जगह पे बच्चे का आधार कार्ड डाल के आप लोग आसानी से उस बच्चे के नाम से आधार वेरीफाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को दो अपडेट ऐसे और आए हैं जो आप लोगों को poshan tracker ऐप में काम करने में और भी ईजी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे पहले अपडेट की बात करते हैं। Option to mark beneficiary as migrate out. जैसे कि हम लोग किसी बेनिफिशरी को माइग्रेट करते हैं सेवन मंथ के ऊपर, आप लोगों को पता है कि सेवन मंथ के ऊपर किसी बेनिफिशरी को माइग्रेट करते हैं तो सेवन मंथ, एट मंथ और नाइन मंथ हो जाने के बाद हम लोग उस लाभार्थी को माइग्रेट प्रेग्नेंट वुमेन वाली कैटेगरी में जाके बारी बारी से करते थे। तो उसके लिए एक नया profile ऐड कर दिया गया है, जिससे कि अब आप लोग आसानी से एक ही profile में जाके जितने भी माइग्रेट करने का ऑप्शन है वो आप लोग देख सकते हैं कि कितने लाभार्थियों को माइग्रेट करना है। तो ये काफ़ी इजी होगा आप लोगों को समझने में कि किनका माइग्रेट करना है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे है Separate screen to verify mobile numbers, यानी कि आप लोगों को मोबाइल नंबर्स वेरीफाई करने के लिए भी हर एक लाभार्थी के कैटेगरी में बारी बारी से जाके आप लोग मोबाइल नंबर वेरीफाई करते थे, तो उसको भी एक अलग कैटेगरी बना दिया गया है। यानी कि एक ही कैटेगरी में जाके आप लोग जितने भी poshan tracker App में बेनिफिशरी हैं उनका मोबाइल नंबर एक ही कैटेगरी में जाके एक क्लिक में आसानी से कर सकते हैं। और तीसरा, जैसे कि अभी हमने आपको बताया कि बच्चे के आधार कार्ड को डाल के हम लोग वेरीफाई कर सकते हैं, तो यहाँ पे लिखा गया है facility for updating self Aadhaar in in case of children, यानी कि सिर्फ ये चिल्ड्रेन के लिए है। जो माता पिता के अगर नाम से आधार वेरीफाई कर चुके हैं और बच्चे का आधार कार्ड बन बन गया है तो उसको हम लोग वहाँ पे डाल के वहाँ से आसानी से बच्चे का आधार कार्ड को हम लोग ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको दिखाते हैं कि जो ये वर्जन है आपका 18.5 का वर्जन आ चुका है। तो फटाफट से आप लोग भी इसको अपडेट कर लीजिएगा। चलिए हम भी इसको अपडेट करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। चलिए यहाँ से अब हम लोग बैक कर लेते हैं। तो बैक करने के बाद सबसे पहले हम लोग यहाँ पे poshan tracker App को अपडेट पे डाल देते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये ये जो अपडेट है वो अपडेट होने लगेगा। तो यहाँ पे थोड़ा देर वेट कर लेते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे अपडेट होके इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पे ओपन लिख के यहाँ पे आ चुका है। तो चलिए अब हम यहाँ से poshan tracker App को ओपन कर लेते हैं। तो जैसा कि इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो poshan tracker App का डैशबोर्ड है वो इस प्रकार से खुल के आ चुका है। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं पहला अपडेट जो है वो आप लोगों को यहाँ पे माइग्रेट लाभार्थी का जो ऑप्शन है आप लोग देख सकते हैं, माइग्रेट आउट लाभार्थी। जैसे कि यहाँ पे एक अलग से इस profile को बनाया गया है जिसमें कि जितने भी माइग्रेट करने के लिए लाभार्थी रहेंगे, जैसे कि सेवन मंथ के ऊपर माइग्रेट हम लोग करते हैं, seven month, eight month, nine month, तो सेवन मंथ की हो जाने के बाद वो लाभार्थी आप लोगों को इस कैटेगरी में देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से आप लोग डिलीवरी होने के बाद आप लोग यहाँ से उसको माइग्रेट आसानी से कर सकते हैं। चलिए इस पर क्लिक करते हैं। तो अभी हमारा यहाँ पे कोई भी रिकॉर्ड नहीं दिखा रहा है। आपको आगे यहाँ पे रिकॉर्ड दिखाई देगा जब लाभार्थी का डेटा यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम फिलहाल बैक कर लेते हैं। उसके बाद चलिए दूसरे अपडेट की ओर आते हैं। जैसे कि दूसरा अपडेट जो है वो मोबाइल नंबर वेरीफाई करने को लेकर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसी ऑप्शन के बगल में आप लोगों को एक और ऑप्शन ऐड किया गया है, मोबाइल नंबर वेरीफाई। तो इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी लाभार्थी का मोबाइल नंबर वेरीफाई करने का ऑप्शन है वो यहाँ पे खुल के आ जाएगा। तो बारी बारी से आप लोगों को क्लिक करके यहाँ पे आसानी से आप लोग मोबाइल नंबर वेरीफाई कर सकते हैं। जैसे कि पहले था कि हर लाभार्थी के कैटेगरी में जाके वहाँ पे मोबाइल नंबर वेरीफाई करते थे, तो अब यहाँ पे थोड़ा सा इसको इजी कर दिया गया है कि इसके लिए एक अलग कैटेगरी बना दी गई है जहाँ पे आप लोग Poshan tracker app के जितने भी लाभार्थी हैं आप लोग एक ही क्लिक में उनका मोबाइल नंबर वेरीफाई आसानी से कर सकते हैं। आपको वेरीफाई करने के लिए करना क्या है, यहाँ पे वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उस लाभार्थी का मोबाइल नंबर खुल के आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे <clears throat> रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी के मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डाल के यहाँ से आप लोग उसको वेरीफाई कर सकते हैं। ठीक है, अब चलिए जो तीसरा जो महत्वपूर्ण अपडेट है उसके बारे में आपको दिखाते हैं। डेट आप लोगों को कैसे देखने को मिलेगा, यहाँ पे बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे। <clears throat> ठीक है, क्लिक करने के बाद इस प्रकार से हमारा profile खुल के आ जाता है, बच्चों की कैटेगरी और गर्भवती धात्री माताओं की कैटेगरी। तो यहाँ पे जैसे कि हम लोग छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन करते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर यहाँ पे किसी बच्चे का आधार कार्ड बन जाता है तो उसके लिए हम लोग कैसे इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे नाम के ऊपर, तो नाम के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं ये जो अपडेट है आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो बच्चे के आधार कार्ड वेरीफाई करने वाला है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि बच्चे के माता के नाम से यहाँ पे सबसे पहले तो आधार वेरीफाई किया गया है, लेकिन उसके जस्ट नीचे ही आप लोग देखेंगे ऐड चाइल्ड आधार यहाँ पे लिखा हुआ है अपडेट नाउ. तो कोई बात नहीं है, यहाँ पे बच्चे के माता के आधार से अगर आधार वेरीफाई किया भी गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर बच्चे का आधार कार्ड बन चुका है तो आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे अपडेट नाउ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे ही अपडेट नाउ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से एक नया पेज खुल के आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे बच्चे का आधार कार्ड डालेंगे, यहाँ पे बच्चे का फुल नेम डालेंगे एज़ पर आधार, जैसा कि आधार पर लिखा हुआ है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे date of birth as per Aadhaar, यानी कि आधार पे जिस प्रकार से डेट ऑफ बर्थ पड़ा हुआ है उसको यहाँ पे फिल करेंगे। यहाँ पे हम लोग जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आधार सत्यापित करो पे क्लिक कर देना है, यानी वेरीफाई आधार पे क्लिक कर देना है। तो आप लोगों का ईजिली आधार वेरीफाई हो जाएगा, माता के नाम से हट के बच्चे के नाम से आधार वेरीफाई आसानी से हो जाएगा। तो ये अपडेट हमको काफ़ी अच्छा लगा कि अब आसानी से किसी भी बच्चे का जो आधार कार्ड है वो हम लोग यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं बच्चे के माता के जगह पे। तो इस प्रकार से आप लोगों के लिए ये तीनों अपडेट आए थे। हमने कोशिश की आपको तीनों अपडेट के बारे में पूरी जानकारी देने की। अगर हमारे द्वारा बताई गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा के आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हमें मोटिवेट मिले और आपके लिए इस प्रकार से और भी वीडियोज़ लेके आने की कोशिश करते रहें। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो या फिर poshan tracker App से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।